Hello student, free Indian coaching में आप सभी का स्वागत है। तो देखिए, आप लोगों का ब्लूप्रिंट आ गया है class 12th biology जीव विज्ञान, सभी सब्जेक्ट के ब्लूप्रिंट आ गए हैं और आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी प्लेलिस्ट की, तो उस प्लेलिस्ट पर क्लिक कीजिए, सभी सब्जेक्ट के आपको class 12th के ब्लूप्रिंट वहां पर मिल जाएंगे। इस वीडियो में हम लोग जीव विज्ञान का ब्लूप्रिंट देखने वाले हैं। तो देखिए, इस वर्ष आपका कुछ सब्जेक्ट कम हो गया था, कुछ यूनिट कम हुई थी, तो वहाँ पर देखिए आप कुछ यूनिट कम होने की बजाय से नया ब्लूप्रिंट आया है वर्ष 2021 बोर्ड एग्जाम के लिए। तो ये ब्लूप्रिंट है जो पहले की तरह नहीं है, कुछ डिफरेंट आया है। यदि आप अच्छे से समझते नहीं हो तो आप परीक्षा में अच्छे मार्क्स स्कोर नहीं कर पाओगे। देखिए, पहले कंफर्म था कि यार किस चैप्टर में से कितने मार्क्स के क्वेश्चन आने हैं और किस प्रकार के क्वेश्चन आने हैं, लेकिन इस वर्ष कंफर्म नहीं है। यहाँ पर देखिए, चार चैप्टर रखे गए हैं, चारों में से एक अंक के सात प्रश्न पूछेंगे, लेकिन यहाँ पर उन्होंने ये नहीं बताया है कि इस अध्याय से आएंगे कि इससे आएंगे कि किससे आएंगे। उनका कहने का मतलब है कि इस इकाई, पूरी इकाई में से हम कहीं से भी दे सकते हैं, एक अंक के सात प्रश्न देंगे और इस इकाई में हम कहीं से भी दे सकते हैं। जो आपको चार चैप्टर बता दिए गए कि इसके अंदर ही आएंगे। और तीन अंक के दो प्रश्न आएंगे इन्हीं चारों चैप्टरों में से, चार अंक के दो प्रश्न आएंगे इन्हीं चारों चैप्टर में से, ठीक है। लेकिन उन्होंने कंफर्म नहीं किया है कि हम इसमें से चार अंक का देंगे या दो अंक का देंगे या एक का, वो सभी में से किसी भी अध्याय में से दे सकते हैं। तो यहाँ से आपके इक्कीस मार्क्स के फर्स्ट यूनिट से कंप्लीट होते हैं। इसी प्रकार सेकंड यूनिट है, तो यहाँ पर भी देखिए चार चैप्टर रखे गए हैं जिसमें से सेम कंडीशन है, एक अंक के साथ तीन के दो और चार के दो, ठीक है। और यहाँ पर टोटल मार्क्स हैं आपके इक्कीस। इसी प्रकार आपकी थर्ड यूनिट है, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप पांच चैप्टर रखे गए हैं, तो यहाँ पर एक अंक के सात पूछे जाएंगे, तीन अंक के तीन, चार अंक के तीन। लेकिन उन्होंने कंफर्म नहीं किया है कि हम किस चैप्टर में से देंगे, इसलिए आपको सभी चैप्टरों को पढ़ना पड़ेगा, सभी चैप्टर में से विकल्प पढ़ना है, ताकि आपके इक्कीस मार्क्स तो विकल्प में ही पक्के हो जाएंगे आपके अभी से। इसलिए आप सभी चैप्टर में से विकल्प पढ़िए। आपको हमारे चैनल पर वीडियो मिलेंगे विकल्प संबंधी, तो आप इसीलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिए। इसके बाद में देख लेते हैं कुछ निर्देश। तो यहाँ पर देखिए कुछ निर्देश भी दिए गए हैं, तो इन निर्देशों का पालन भी आपको करना पड़ेगा। वस्तुनिष्ठ प्रश्न हैं जो आपके तीस प्रतिशत आने वाले हैं, जो कि एक अंक के हैं। विषय पर आधारित प्रश्न तीन अंक के हैं, पचहत्तर से सौ शब्द में लिखना है। इसके बाद में देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका विश्लेषणात्मक प्रश्न। विश्लेषणात्मक प्रश्न जिसमें आपको कारण सहित स्पष्ट करना पड़ता है कि जैसे कि कोई भी क्वेश्चन आया तो उसको आपको कारण सहित स्पष्ट करके बताना है, तभी आप चार अंक प्राप्त कर पाओगे एक प्रश्न पर। इस प्रकार थे आपके ये प्रश्न। इसके बाद में देखिए आपका जो लास्ट है निर्देश, तो यहाँ पर बताया गया है कि पांच प्रश्न दिए जाएंगे आपको, तीन प्रश्न अनिवार्य हैं आपको करना है। इसी प्रकार छह प्रश्न दिए जाएंगे जो कि चार मार्क्स के होंगे और चार प्रश्न हल करना अनिवार्य है। तो ये था आपका ब्लूप्रिंट। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। यदि आप किसी भी सब्जेक्ट के ब्लूप्रिंट देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक कीजिए या फिर आप आई बटन में देखिए, यहाँ पर आपको वीडियो मिल जाएगा या फिर आप चैनल की प्लेलिस्ट पर विजिट कर सकते हो। Thank you.